दोस्तों, आपने एक कविता तो जरूर पढ़ी या सुनी होगी कि मछली जल की रानी है, जीवन ही उसका पानी है। परंतु आज मैं जिस मछली के बारे में आपसे बातें करूंगा वो मछली तीन से चार साल तक बिना पानी के रह सकती है। है ना बड़ा अजीब? बहुत से लोगों को ये जानकर हैरानी भी हो सकती है कि हम बात कैसे कर रहे हैं, लेकिन सही है, ऐसी मछली होती है और उस मछली का नाम है lungfish. Lungfish एक ऐसी मछली है जो पानी के बाहर कई दिनों तक जीवित रह सकती है। Lungfish की दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया में केवल छह प्रजातियां पाई जाती है। दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका में पाई जाने वाली lungfish कीचड़ में खुद को छिपाकर जिंदा रह सकती है। यह सूखे मैदान में पानी के बिना कई दिनों तक जिंदा रह सकती है। कई अध्ययनों में पाया गया कि यह मछली दो से चार वर्ष तक पानी के बाहर जीवित रह सकती है। यह छोटे पौधों के साथ साथ अन्य छोटी छोटी मछलियों, कीड़ों आदि को भोजन के रूप में ग्रहण करती है। Lungfish Dipnoi वर्ग से संबंधित मीठे पानी की कशेरुक मछली है। Lungfish के मुंह में आमतौर पर दांत की प्लेटें होती है, जिनका उपयोग कठोर कवच वाले जीवों को कुचलने के लिए किया जाता है। समूह का जीवाश्म रिकॉर्ड 410 मिलियन वर्ष पहले प्रारंभिक डेवोनियन तक फैला हुआ है। समूह के सबसे पहले ज्ञात सदस्य यानी इस मछली के जो पूर्वज थे वो समुद्री थे, जबकि कार्बोनिफेरस के बाद से लगभग सभी प्रतिनिधि मीठे पानी के वातावरण में रहते हैं। यानी कि उसके बाद से जितने भी इनके मछली का जो डेवलपमेंट हुआ वो मीठे ही पानी में हुआ। Lungfish कई ऐसे तालाबों में रहती है जो गर्मियों की मार नहीं झेल पाते। लंबी गर्मियों के मौसम में ये सूख जाते हैं, तब ये मछली अपने शरीर से एक खास किस्म का स्राव करती है और मौत की नींद सो जाती है। Lungfish अपने शरीर से एक खास किस्म का जो स्राव करती है वह अपने शरीर के इर्द गिर्द एक खोल तैयार कर लेती है। वो उसी खोल में चुपचाप मौत की नींद सो जाती है। मौत की नींद इसलिए क्योंकि वह उस खोल में तीन से चार साल तक अपने आप को इस तरह छुपा ली छुपा लेती है कि मानो वो मर गई हो, और दोबारा पानी मिलने पर वो दोबारा से एक्टिव हो जाती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।